दोस्तों EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके जो पेपर लीक से रिलेटेड एक और मामले का खुलासा हुआ है। तो ये अभी की लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज़ है। आपके नेट NEET EXAM का जो पेपर है वो एक और जगह से लीक होने की खबरें आई है। तो जानेंगे सारी जानकारी इस वीडियो में। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों ये खबर आ रही है आपकी नागपुर से। नागपुर से भी आपका जो पेपर लीक हुआ है तो उसकी खबर आई है, सीबीआई का छापा हुआ तो उसमें ये खुलासा हुआ है। तो नीट परीक्षा में बैठा है फर्जी परीक्षार्थी, तो यहाँ पे फर्जी परीक्षार्थी बैठा के EXAM है वो कंडक्ट करवाया गया है और इसमें कोचिंग क्लासेस के हैं वो उन लोगों को भी गिरफ्तार किया, जैसे आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसमें कोचिंग क्लासेस जुड़े नागपुर के दो लोग हिरासत में हैं। तो एक पूरी कोचिंग क्लास वाले ने ही इसमें ये साजिश का दिखाई दे रहा है। तो रविवार को इन नीट परीक्षा में फर्जी परीक्षा बैठाने की बात सामने आई है। दिल्ली से नागपुर पहुंची सीबीआई की टीम ने सोमवार को नागपुर की दो कोचिंग क्लास व कोचिंग क्लास चलाने वाले संचालकों के मकानों की तलाशी ली। नीट में फर्जी परीक्षार्थी बैठाकर लाख रुपए हजम करने वाले कोचिंग क्लास से जुड़े एजेंटों का जाल नागपुर समेत देश भर में फैला होने की प्राथमिक जानकारी सीबीआई को मिली है। तो ये जो यहाँ पे इनको एजेंटों को पकड़ा है तो ये कोई वहाँ नागपुर के ही नहीं है, इनके तार हैं वो पूरे ऑल ओवर इंडिया में फैले हुए हैं, पूरे देश भर में इनके फैले हुए होने की ये जानकारी मिली है। तो इनका ये प्राथमिक जांच में ये पाया गया है कि इनके जो दिल्ली तक भी फैले हुए हैं तार। तो गौरतलब है कि दिल्ली की सीबीआई टीम ने सोमवार को नागपुर सीबीआई की मदद से नंदनवन स्थित आर के शिक्षा संस्थान में गणेश नगर आजम शाह लेआउट स्थित कैरियर पॉइंट की तलाशी ली थी। दोनों कोचिंग क्लास के संचालकों के घर की भी तलाशी ली गई। कोचिंग क्लास से दस्तावेज जब्त किए गए हैं। रविवार को नागपुर समेत पूरे देश में नीट की परीक्षा हुई। डमी परीक्षार्थियों बैठाने की बात सीबीआई दिल्ली को पता चली है। तो डमी अभ्यर्थियों को बैठाया गया है, जो रियल कैंडिडेट थे उनको ना बैठा के उनकी जगह पे अदर जो कैंडिडेट उनको बैठाया गया है। यही सेम मामला आया था आपका वाराणसी से, तो वहाँ पे भी आपका जो डमी कैंडिडेट है, जो प्रॉक्सी स्टूडेंट है, उसको बैठा के EXAM है वो दिलवाया गया था। तो इसमें यह भी पता चला कि गिरोह के तार दिल्ली तक फैले हुए हैं। सीबीआई दिल्ली ने गिरोह से जुड़े कुछ संस्था संचालकों से भी पूछताछ की है। तो ये दोस्तों अभी जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है वैसे वैसे जो अदर स्टेट है वहाँ से भी न्यूज़ आ रही है कि आपका पेपर लीक हुआ है। तो अभी की जो लेटेस्ट न्यूज़ आई है वो आपके नागपुर से आई है। तो दोस्तों जो दिल्ली से सीबीआई की टीम गई थी तो उन्हें सुराग मिले थे कि नागपुर से भी इसके तार जुड़े हुए हैं, तो इस वजह से वो नागपुर गए थे। वो डमी परीक्षार्थी बैठाकर नीट परीक्षा पास करवाने के एवज में लाखों रुपए वसूलने की खबरें यहाँ से आई है। तो नागपुर की जो कोचिंग क्लासेज है उनसे जुड़े दो लोगों को हिरासत में लिया गया है और इनके नाम भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो इनके नाम भी ये दिए गए हैं, यहाँ पे अंकित है और पुलकुट्टीवार हैं, ये बताए जा रहे हैं और इनके दस्तावेज़ वगैरह भी यहाँ से इनके जब्त कर लिए गए हैं। तो दोस्तों नागपुर की अभी की ये लेटेस्ट खबर आई है कि नागपुर से भी आपका जो पेपर है वो लीक हुआ है, लेकिन एनटीए ने अभी तक भी इसकी कोई भी अपडेट नहीं दी है। केवल एक न्यूज़पेपर को इंटरव्यू दिया था तो उसमें इन्होंने सिरे से नकार दिया था कि ऐसी कोई भी हमें लिखित में या कोई भी ऐसा प्रकरण हमारे समक्ष नहीं आया है। तो जो अभ्यर्थी जयपुर का इस प्रकरण में शामिल लिप्त था तो उसे ही केवल इससे बाहर रखा जाएगा, उसी के ऊपर एक्शन लिया जाएगा। लेकिन अभी जो देश भर से इस तरह की खबरें आ रही है, तो दोस्तों आपका क्या ओपिनियन है, आप री नीट चाहते हैं या नहीं चाहते, आप Comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और बाकी का अदर जो भी अपडेट आई है आपकी तो उसके लिए आपको वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें। और इस तरह की खबरों के लिए दोस्तों आप ज़्यादा से ज़्यादा जो स्टूडेंट्स हैं उनको अवेयर कीजिए, जिससे कि आप अपनी यूनिटी बना के अगर आप जो भी जिस भी पक्ष में जाना चाहते हैं उस पक्ष के माध्यम से आप सारे के सारे अभ्यर्थी अगर यूनिटी बना के चलेंगे तो ही दोस्तों आप कुछ ना कुछ इसके ऊपर एक्शन ले पाएंगे या कुछ ना कुछ कार्रवाई करवा सकते हैं। क्योंकि देखा जाता है कि जो होता है कि खुली मुट्ठी खाक की होती है और बंद मुट्ठी लाख की होती है, तो ये तो आपने सुना होगा। तो अगर आप यूनिटी बना के चलेंगे तो आप जो ये नीट का पेपर लीक हुआ है तो उसके पक्ष में आप कुछ ना कुछ कार्रवाई देखने को आपको मिल सकती है। अदरवाइज जो एनटीए के द्वारा कहा गया है कि आपका एग्जाम है वो पोस्टपोन या आपका जो री नीट है वो नहीं करवाया जाएगा, कैंसिल नहीं किया जाएगा, तो वही होने वाला है। बाकी देखते हैं कि आगे फर्दर क्या अपडेट आती है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।